आज आपके साथ कुछ ऐसे अमेजिंग kitchen tips शेयर करूँगी जिससे आपको अपने Kitchen के काम करने में हेल्प मिलेगी। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस टिप्स में मैं पालक को स्टोर करने का तरीका बता रही हूँ। पालक को किस तरीके से स्टोर करें जिससे वो जल्दी ख़राब ना हो। तो सबसे पहले क्या करें, जो पालक लेकर आते हैं तो जो गांठ बंधी रहती है, सबसे पहले उस गांठ को खोलकर अलग कर ले, पालक को फैला लें। अगर आप बंडल के साथ ही पालक का जड़ काट कर अलग कर देते हैं और फिर उसे साफ़ करते हैं तो उसमें पालक वेस्ट भी बहुत होता है और समय भी ज़्यादा लगता है। तो आप सबसे पहले बंडल को खोलकर फिर एक एक पालक के जड़ को पकड़कर आप साफ़ करें। तो इससे क्या है, उसमें जो भी ख़राब है, जो भी गला हुआ पत्ता है, आप उसे निकाल कर अलग कर सकते हैं और वो फटाफट से हो जाता है। तो इस तरीके से एक एक जड़ को पकड़ते हुए आप पालक को साफ़ करें तो पालक बहुत ही जल्दी से साफ़ होता है।
पालक हेल्थ के लिए बहुत ही
यूज़फुल है और हमें पालक का किसी न किसी रूप में सेवन ज़रूर करना चाहिए। पालक में बहुत सारे फाइबर्स, मिनरल्स, कैल्शियम, विटामिन्स होता है तो आप पालक का सेवन ज़रूर करें। एक एक जड़ को काट कर मैंने पूरे पालक को अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है। अब एक न्यूज़पेपर लेंगे और सारे पालक को उसमें अच्छे से डालकर और रैप करके हम पालक को स्टोर करके रख सकते हैं। तो जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं, मैंने पा, पालक को न्यूज़पेपर में अच्छी तरीके से रैप कर दिया है। अब इस तरीके से आप पालक को तीन से चार दिन बिल्कुल फ्रेश रख सकते हैं। टिप्स है, मेथी को किस तरीके से साफ़ करें और किस तरीके से स्टोर करें जिससे मेथी तीन से चार दिन तक फ्रेश रहे। तीन से चार दिन के बाद भी अगर हम उसे यूज़ करें तो वो फ्रेश ही रहे। तो सेम प्रोसेस है, आप क्या करें, सबसे पहले जो उसका बंडल है उसे अच्छी तरीके से खोल लें या कट कर लें और फिर एक एक मेथी के पौधों को पकड़ते हुए उसमें से जो ख़राब पत्तियाँ हैं उसे निकाल लें, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं इस तरीके से, और उसे किसी भी बर्तन में स्टोर करें।
तो एक एक पत्ते को साफ़ करने से ये फ़ायदा है कि उसमें जो भी पत्ता गला है, सड़ा है, सभी हमें पता चल जाता है। और अगर बंडल से काट कर हम उसे करते हैं तो उसमें बहुत ऐसे पत्ते होते हैं जो कीड़े खाए हुए हैं तो वो हमें पता नहीं चल पाता है। तो इसीलिए आप इस तरीके से ही कभी भी साग, कोई भी साग हो, आप हमेशा प्रयास करें कि इस तरीके से साफ़ करें। एक बार आप साफ़ कर लेंगे तो फिर क्या है, थोड़ा समय लग जाता है, बट बहुत अच्छी तरीके से साफ़ होता है और जब हम यूज़ करेंगे तो हमें उस समय कोई परेशानी नहीं आएगी। और जित, जो मेथी का जो जड़ से रहता है, जितना सॉफ्ट डंठल होता है हमें उतना ही तोड़ना चाहिए और जो हार्ड पार्ट है उसे अलग रख देना चाहिए। अगर फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। अगला टिप है जो, जब भी आप चाय बनाते हैं तो चाय जब उफन कर ऊपर आता है तो उसके साथ क्या होता है, पत्तियाँ जो है चाय की वो बर्तन पर चिपक जाती हैं। तो आप क्या करें, एक चम्मच लेकर उन पत्तियों को अच्छा से निकाल कर और चाय में मिक्स कर दें और थोड़ी देर चाय को स्पून से चलाएँ। तो ऐसा करने से चाय का जो कलर है वो भी बहुत अच्छा से आएगा और जो फ्लेवर है चाय का वो भी अच्छा आएगा और अलग से आपको पत्ती मिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस tips को ज़रूर फॉलो करें। तो चलिए चलते हैं अब हमारे अगले tips की ओर। सर्दियों में Socks का यूज बहुत ही ज़्यादा होता है। हम हमेशा ही Socks पहनना पसंद करते हैं सर्दियों में। तो लंबे समय तक जब Socks पहन के रखते हैं तो Socks में एक अजीब सी बदबू सी आने लगती है। तो उसके लिए आप, जबकि Socks हम लोग सर्दियों में पर डे चेंज करते हैं, फिर भी लंबे समय तक पहनते हैं, तो जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आता है। तो आप Socks को उल्टा करके उस पर कोई सा भी टेलकम पाउडर आप डालकर अच्छे से Socks को Socks को रब कर लें, जिससे हर जगह टेलकम पाउडर फैल जाए। उसके बाद आप Socks को पहनें। तो ऐसा करने से जो बदबू का जो प्रॉब्लम है वो नहीं होगा। Socks से एक अच्छी सी खुशबू आती रहेगी। तो Socks पहनने से पहले इस tips को आप ज़रूर फॉलो करें। धो के जब Socks लाएं तो आप इस तरीके से टेलकम पाउडर लगा के आप Socks को रख भी सकते हैं, वो भी बेनिफिशियल रहेगा।
तो चलिए चलते हैं हमारे अगले टिप्स की ओर। जो अगला टिप्स है वो भी Socks से ही रिलेटेड है। तो जब सर्दियों में या गर्मी में जब भी हम Socks को धोकर और जब रखते हैं तो सभी पेयर्स एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाते हैं और जब हमें पहनना होता है तो ढूँढने में हमें प्रॉब्लम होती है, तो समय लग जाता है Socks का पेयर ढूँढने में। तो किस तरीके से Socks को स्टोर करें जिससे हमें आसानी से जब भी ज़रूरत हो तो Socks मिल जाए। तो आप क्या करें, दोनों Socks को एक दूसरे के ऊपर जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं इस तरीके से रखकर और फिर इस तरीके से रोल करके और जो दूसरा Socks का ओपन भाग है उसमें इस तरीके से पलट दें। तो ऐसा क्या है, बहुत ही कम स्पेस में और अच्छी तरीके से Socks fold होके रखा जाता है। मैं एक और Socks आपको fold करके दिखा देती हूँ। तो जब भी आप Socks को fold करें तो इस तरीके से ही fold करके रखें, जिससे क्या है आपको Socks ढूँढने में भी ज़्यादा समय नहीं लगेगा, समय का भी आपका बचत हो जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। मिलूँगी फिर अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.